दो चार दिनों में ही जंगल में गर्मी बहुत बढ़ गई थी। रानो चिड़िया के बच्चे अभी छोटे थे और चिड़िया का घोंसला भी धूप में था, इसलिए आज चिड़िया बहुत चिंतित थी।
मम्मा, तेज धूप से मेरा चेहरा जल रहा है। मम्मा, मुझे बहुत गर्मी लग रही है।
मम्मा, मुझे भी बहुत गर्मी लग रही है।
बच्चों, गर्मी अचानक बढ़ गई है। मैं आज ही आपके लिए ठंडे पेड़ पर घोंसला बनाती हूँ।
चिड़िया अपने बच्चों को साथ लेकर वहाँ से उड़ती है। वो उड़ते उड़ते घने जंगल में जाती है। वहाँ एक बरगद का बड़ा पेड़ था जिसकी खोखर में एक कौवा और कौवी ने घोंसला बनाया हुआ था। कौवा और कौवी ठंडी छांव में सोए हुए थे।
बच्चों, आप यहाँ इस पेड़ की छांव में बैठो, मैं इस पेड़ पर आपके लिए घोंसला बनाती हूँ।
बच्चे पेड़ की छांव में बैठ जाते हैं और माँ चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए तिनके लेने चली जाती है। सूरज आग बरसा रहा था और माँ चिड़िया अपने बच्चों को गर्मी से बचाने के लिए काम कर रही थी। माँ चिड़िया घास लाती है और उसे पेड़ की एक डाल पर रखती है।
मम्मा, अभी और कितना काम बाकी है?
बेटा, अभी मैंने कुछ छोटे तिनके लाने हैं और फिर बाद में मैं घोंसला बनाऊंगी।
मम्मा चिड़िया फिर से चली जाती है।
भाई, मम्मा को भी गर्मी लग रही होगी।
हाँ, मगर हम अभी छोटे हैं, हम मम्मा की मदद भी तो नहीं कर सकते।
कुकू भाई, जब हम बड़े हो जाएंगे तो हम अपनी मम्मा को कोई काम नहीं करने देंगे।
बच्चों की आवाज़ सुनकर गोरी कौवी और कालू कौवा जाग जाते हैं। कौन हो तुम, कौन हो और क्या चूं चूं लगा रखी है?
हम रानो चिड़िया के बच्चे हैं, हमारी मम्मा इस पेड़ पर हमारे लिए घोंसला बना रही है।
इस पेड़ पर? तो क्या वो सूखी घास तुम्हारी मम्मा रख कर गई है?
हाँ, मेरी मम्मा अब कुछ छोटे तिनके लेने गई हुई है।
मैं बनवाती हूँ तुम्हें इस पेड़ पर घोंसला। ये पेड़ मेरा है और मेरी इजाजत के बिना ना कोई इसकी छांव में बैठ सकता है और ना ही कोई इस पर घोंसला बना सकता है। गोरी कौवी चिड़िया का लाया हुआ सूखा घास उठाकर डाल से नीचे फेंक देती है।
उठो उठो यहाँ से, तुम भी और जाकर किसी और जगह बैठो, वरना बहुत मारूंगा तुम्हें।
बच्चे डरते हुए वहाँ से थोड़ी दूर जाकर बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बाद माँ चिड़िया भी आ जाती है।
बच्चों, आप यहाँ धूप में क्यों बैठे हुए हो?
कुकू उन कौवों की तरफ इशारा करता है।
मम्मा, उन गंदे कौवों ने हमें वहाँ से भगा दिया है और घास भी पेड़ से नीचे फेंक दी है।
मम्मा चिड़िया उन कौवों के पास जाती है।
आपने मेरे बच्चों को छांव से क्यों उठा दिया?
बच्चे तेरे हैं, मेरे नहीं कि मेरे पास आकर चूं चूं करें। भाग जा यहाँ से, मैं इस पेड़ पर किसी को घोंसला नहीं बनाने देती।
कौवो,
मेरे घोंसले पर धूप है और मेरे बच्चों को गर्मी लग रही है।
तू जाती है या लगाऊं एक?
माँ चिड़िया चुपचाप वहाँ से चली जाती है और अपने बच्चों को साथ लेकर फिर से नए पेड़ की खोज में उड़ती है। शाम होने वाली थी। मम्मा चिड़िया थक जाती है और अपने बच्चों को लेकर नदी के पास छांव में बैठ जाती है।
यहाँ बहुत ठंडी छाँव है मम्मा, हम यहाँ अपना घोंसला बना लेते हैं।
गुड़िया बेटी, यहाँ छांव तो है, मगर नदी में खतरनाक जीव भी हो सकते हैं। हम यहाँ नहीं रह सकते और नदी से मछलियाँ पकड़ने के लिए शिकारी भी आते होंगे।
मम्मा, क्या हमें भी शिकारी से खतरा है?
हाँ बेटी, शिकारियों का क्या भरोसा कि कब तीर चला दें। नदी से पानी पीने के लिए एक तोता वहाँ रुकता है। वो नदी से पानी पी लेता है और चिड़िया से पूछता है,
चिड़िया, तुम्हारा घोंसला कहाँ है?
तोते भैया, मेरा घोंसला धूप में था, इसलिए आज मैं अपने बच्चों के लिए किसी ठंडी जगह पर नया घोंसला बनाने लगी हूँ।
चिड़िया, मैं झरने के पास केले के पेड़ में रहता हूँ। वहाँ खाने के लिए केले का फल भी है और केले के बड़े-बड़े पत्ते ठंडी छांव भी देते हैं। तुम वहाँ मेरे साथ अपना घोंसला बना लो।
ये सुनकर माँ चिड़िया बहुत खुश हो जाती है और वो तोते के साथ चली जाती है। वो जगह तो बहुत ठंडी थी, बड़े-बड़े केले के पेड़ और गीली ठंडी जमीन।
बच्चों, ये जगह सुरक्षित भी है और ठंडी भी।
चिड़िया, तुम इन केले के पत्तों से अपने लिए छोटी झोंपड़ी भी बना सकती हो।
फिर मम्मा चिड़िया केले के कुछ पत्ते तोड़कर अपने लिए एक सुंदर सी छोटी सी झोंपड़ी बनाती है, जिसमें वो हवा के लिए एक बड़ी खिड़की और एक दरवाज़ा भी रखती है। बच्चे तो केले के पत्तों की झोंपड़ी में जाते ही सो जाते हैं। बच्चे बहुत सुकून में थे और अपने बच्चों के सुकून के लिए ही एक मम्मा सुबह से चिंतित थी। अपने बच्चों को सोया हुआ देखकर माँ चिड़िया बहुत खुश थी।
तोते भैया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उन बुरे कौवों ने तो मेरा बुरा चाहा था, मगर मैं यहाँ पहले से ज़्यादा सुरक्षित हूँ।
प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। लूसी कबूतरी को केवल एक ही आंख से नजर आता था। उसकी दूसरी आंख एक हादसे में जाया हो गई थी। यही वजह थी कि लूसी कबूतरी को उड़ने में बहुत मुश्किल आती थी। वो जब भी उठकर अपना दाना लेने जाती, वो किसी न किसी पेड़ से टकरा कर गिर जाती थी। लूसी को गिरा हुआ देखकर चिड़िया वहां आती है।
लूसी, मुझे तुम पर बहुत दया आती है। तुम ऐसा करो, मेरे साथ मेरे घोंसले में आ जाओ और जब मैं दाना लेने जाऊं तो तुम एक आंख से मेरे बच्चों की रक्षा करना और मैं तुम्हारा दाना भी ले आया करूंगी।
चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो जो मुझ गरीब पर इतनी दया की। चिड़िया के जाने के बाद ही आसमान में एक चील आकर मंडलाने लगती है। लूसी कबूतरी वो चील देख लेती है। बच्चों, जल्दी से घोंसले में छुप जाओ, खतरा है, बाहर बहुत खतरा है।
ऐसे लूसी कबूतरी चिड़िया के बच्चों को खतरे से बचा लेती है। शाम को माँ चिड़िया भी लूसी कबूतरी के लिए दाना ले आती है। ऐसे ही अच्छे से दिन गुजरते गए। आहिस्ता आहिस्ता चिड़िया और कबूतरी में दोस्ती बढ़ जाती है। उसी जंगल में एक काली बिल्ली भी रहती थी जो हर समय लूसी कबूतरी पर नजर जमाए रखती थी।
मियाँव, अगर किसी तरह ये कबूतरी मेरे साथ मेरे घर आ जाए तो मैं इसे भून कर खाऊं। मियाँव।
बिल्ली कबूतरी के पास जाती है।
मियाँव मियाँव, कबूतरी तुम यहाँ बैठी हुई हो और जंगल के सारे कबूतरों को मैंने अपने घर दावत पर बुलाया है, क्या तुम नहीं आओगी मेरे साथ मेरे घर? मियाँव।
जाओ, तुम यहाँ से जाओ, मैं चिड़िया के बच्चों का ध्यान रख रही हूँ और चिड़िया मेरे लिए दाना लेकर आएगी। काली बिल्ली की दाल नहीं गलती और वो वहाँ से चली जाती है। लूसी शाम को दाना खाती है और चिड़िया के पास ही सो जाती है। दूसरे दिन मौका देखकर बिल्ली फिर से कबूतरी के पास आती है।
मियाँव, कबूतरी कबूतरी, क्या तुम चिड़िया की नौकर हो?
नहीं, मैं चिड़िया की दोस्त हूँ।
<laughs> मियाँव मियाँव, मुझे लगा तुम चिड़िया की नौकर हो जो ऐसे चिड़िया के बच्चों का ध्यान रख रही हो। चिड़िया खुद तो खाती है मजे मजे के फल और तेरे लिए लाती है सूखा दाना। बहुत चालाक है चिड़िया। मियाँव।
ये सुनकर लूसी कबूतरी काली बिल्ली की बात पर ध्यान देती है।
सच कहा तुमने, क्या चिड़िया फल खाती है? तो और क्या, मैंने उसे कल देखा था, वो बैठी फल खा रही थी। तुम मेरे साथ मेरे घर में आ जाओ, मैं तुझे घर की मालकिन बनाकर रखूंगी। कोई काम नहीं, बस खाना और सो जाना। मियाँव। काली बिल्ली, क्या तुम मुझसे दोस्ती करना चाहती हो? हाँ, ये तो मेरी बचपन की इच्छा है कि कोई कबूतरी मेरी सहेली हो। तो ठीक है, तुम शाम को आ जाना, मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे घर चली जाऊंगी।
बिल्ली चली जाती है। जैसे ही शाम को चिड़िया दाना लेकर आती है तो कबूतरी चिड़िया से कहती है,
चिड़िया तुम मेरी सच्ची दोस्त नहीं हो, खुद हर रोज फल खाती हो और मेरे लिए सूखा दाना। बस मुझसे अब और तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की रखवाली नहीं होगी। मैं नौकर नहीं बल्कि मालकिन बनकर रहना चाहती हूँ।
कबूतरी, ये तुमसे किसने कहा? तुम मेरी सहेली हो और मैं जो खुद खाती हूँ वही तुम्हारे लिए भी लाती हूँ।
मगर मैं अब यहाँ तुम्हारे साथ नौकर बनकर नहीं रह सकती। संभालो अपने बच्चे, मैं तो चली।
ऐसा कहते हुए कबूतरी वहाँ से उड़ती है। थोड़ी दूर बैठी हुई काली बिल्ली लूसी को साथ लेकर अपने घर चली जाती है।
मम्मा, वो काली बिल्ली आज फिर आई थी, ना जाने वो लूसी आंटी से क्या बात कर रही थी।
क्या? वो काली बिल्ली तो लूसी को खा जाएगी, मुझे लूसी को बचाना होगा।
मम्मा चिड़िया जल्दी से उड़ती है।
सहेली, तेरा घर तो बहुत सुंदर है और उस चिड़िया का घोंसला बहुत छोटा सा था।
मियाँव, तुम यहाँ आराम से बैठ सकती हो, सो सकती हो, खा सकती हो और चाय पी सकती हो। मैं अभी बाहर से दूध लेकर आती हूँ।
काली बिल्ली बाहर जाकर पत्थर पर अपना चाकू तेज करने लगती है। बिल्ली अपना चाकू तेज करके ले जाती है और जैसे ही लूसी कबूतरी को मारने लगती है, वहाँ चिड़िया आ जाती है।
खबरदार, अगर तुमने मेरी सहेली को चाकू से मारा तो मैं अभी तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगी।
चिड़िया को देखकर काली बिल्ली भाग जाती है। वो जानती थी कि चिड़िया की चोंच बहुत तेज है। लूसी कबूतरी चिड़िया का धन्यवाद बोलती है। चिड़िया, मुझे माफ कर दो, अगर तुम ना आती तो ये बिल्ली अब तक मुझे भून कर खा गई होती। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।